Hello friends, क्या हाल चाल है, I think आप रोखी गोगे, तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए काफी interesting और informative यहाँ पे वीडियो लेके आया हूँ, और जैसे कि आप लोग ने थमने देखी लिया है, तो आज हम यहाँ पे discuss करने वाला हूँ, post graduate program offered by IIT Bombay in physics, तो आपने बिल्कुल सही देखा, यह हमारे मन में अकसर एक questions, एक curiosity हमारे मन में जाकती है, जब भी हम यहाँ पे IIT jam exams को लिख रहे होते हैं, और जब हम यहाँ पे branch को choose कर रहे होते हैं, तो हम यह जानने की courses करते हैं, कि भाई, IIT Bombay में, मैं किन courses में post graduate कर सकता ह तो अगर हम बात करते हैं physics category की, ठीक है, तो इसी के उपर आज का यह पूरा पूरा वीडियो है, आप वीडियो के last तक जरूर बने रहें, तो मैं आपको बताता हूँ कि यह जो program है, यह आपको IIT Bombay offer करता है, जैसे आप देख सकते हैं academic program, यह हमारा academic program है, यहाँ पर आप द program है, इनका यहाँ पर MSC in applied geophysics, अगर आप geophysics से MSC करना चाहते हैं, तो IIT Bombay आपको यह चीज offer कर रहा है, और इसके अंदर आपकी total 20 seat हैं, आप देख सकते हैं, इसमें आपको 20 seat मिल नहीं हैं, तो यह हमारे पास है general की 7 seat, यह हमारे पास general PWD की, यह EWS, यह EWS, PWD, तो ऐसे क करके हमारे पास यहाँ पर geophysics में आपकी 20 seats हैं, वहीं पर अगर आप बात करते हैं, MSC in physics में, तो जो हमारा MSC in physics है, अगर हम बात करते हैं, core physics में, तो core physics में आपकी यहाँ पर 30 seat हैं, मन्दा total मिला के हमारी यहाँ पर 60 seat आपको यहाँ पर offer कर रहा है, उसके बाद MSC और PhD, ये हमारी dual degree है, in energy science and engineering, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, इसमें हमारी 4 seat हैं, और total हमारी 9 seat हैं याप पर हैं, इसी तरीके से MSC, PhD, ये भी हमारी dual degree है, environmental science and engineering, तो इसमें आपकी total 2 seat हैं, एक आपकी general की है, और एक आपकी OBC की है, तो इस तरीके से, यहाँ पर हमने seatों का distributions बता द दिया, ये जो आपको program offer कर रहा है, या आपका physics department, जो हमारा IAT Bombay का physics department है, वो आपको ये seat offer कर रहा है, ठीक है, तो अगर आप geofysics में interested हो, तो IAT Bombay, अगर आप physics में interested हो, तो IAT Bombay, जो हम core physics की बात करते हैं, महीं पर अगर आप MSC plus PhD, यानि के dual degree course चार्तिक, तो आप IAT Bombay में जा सकते हो, तो उसमें आपको क्या मिलेगा, energy science engineering, और दूसरे वारे में environmental science and engineering, ठीक है, तो ये चीज़े है, I think आपको ये चीज़े यहाँ पर समझ में आई होगी, तो आप IAT Bombay में जाके, इन courses को भी explore कर सकते हो, ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको यहाँ पर एक बहुती informative की बात बताना चाहता हूं, तो दोस्तों, अगर आप यहाँ पर IAT Jam 325 और CUT PG 325 एक्जाम को target कर रहे हो, तो IFS आपके लिए यहाँ पर 20 अगस्त से batch लेके आ चुका है, तो आप हमारे इन batch में आके enroll कर सकते हो, जैसे यह हमारे पास है, exclusive online, यह हमारा एक batch है, IAT Jam का, फिर य हमारे पास है, exclusive recorded case, CUT PG का, और इसी तरीके से, आप देख सकते हो, कि यह हमारा live batch भी है, ठीक है, इसमें हम आपको flat 70% को off दे रहे हैं, तो आप जाके इसको ले सकते हैं, और आप यहाँ पर एक चीज़ और देखिए, कि मैंने आपको price बताये हो हैं, अगर आप recorded course चाहते है तो वो आपको मिलेगा मात्र 2,999 रुपे का, और अगर आप IAT Jam और CUT PG का course चाते हो, तो live course तो वो आपको मिलेगा 3,999 रुपे का, यानि कि लगबक 4,000 रुपे का live course है, और वहीं पर जो हमारा recorded course है, वो 2,999 रुपे का है, तो आज ही जाईए और इसको ले लीजे, ठीक है द